नमस्कार मित्रों, आज हम बीए भाग प्रथम में first paper principles of sociology समाजशास्त्र के सिद्धांत में हम समूह की चर्चा करेंगे। इससे पहले हम दो बार समूह पे चर्चा कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे द्वितीयक समूह, सेकेंडरी ग्रुप। हमने प्राथमिक समूह को कल विस्तार से समझा। द्वितीयक समूह, प्राथमिक समूह की अवधारणा तो दी है चार्ल्स कूले ने, और जहाँ तक द्वितीयक समूह की बात है तो द्वितीयक समूह को परिभाषित करते हुए किंग्सले डेविस लिखते हैं कि द्वितीयक समूह को स्थूल रूप से सभी प्राथमिक समूहों के विपरीत करके परिभाषित किया जा सकता है। बिरस्टेड ने बताया कि वे सभी समूह द्वितीयक समूह हैं जो प्राथमिक नहीं हैं। ऑगबर्न और निमकॉफ अपनी पुस्तक हैंडबुक ऑफ सोशियोलॉजी में द्वितीयक समूह उन्हें कहते हैं जिनमें प्राप्त प्राप्त अनुभवों में घनिष्ठता का अभाव होता है और आकस्मिक संपर्क ही द्वितीयक समूह का सार तत्व है। अगर हम इन उपरोक्त सभी विद्वानों की परिभाषाओं को कंक्लूड करें तो यह निष्कर्ष निकल के आता है कि द्वितीयक समूह वे समूह हैं जिनमें सदस्यों के बीच अव्यक्तिक संबंध है। कल मैंने आपको बताया था व्यक्तिक संबंध क्या है। व्यक्तिक संबंध तो क्या होता है? दो इकाइयों के मध्य के वे संबंध जहाँ एक इकाई के समाप्त होते ही संबंध स्वतः समाप्त हो जाते हैं, यानी एक इकाई का स्थान दूसरी इकाई नहीं ले सकती। जैसे पिता पुत्र, तो किसी एक का किन्हीं कारणों अगर देहांत हो जाता है तो दूसरा उसका स्थान नहीं ले पाता। लेकिन यहाँ किस तरह के संपर्क संबंध हैं? द्वितीयक संबंध हैं। और संबंध कैसे हैं? अव्यक्तिक, यानी यहाँ विकल्प की व्यवस्था है। व्यक्तिगत रूप में सदस्यों को जानना यहाँ आवश्यक नहीं है। ऐसे समूहों में शारीरिक निकटता भी अनिवार्य नहीं है। ये संबंध अनौपचारिक प्रकार के जीवन के किसी एक पक्ष से संबंधित अस्थायी प्रकार के विशेष हितों पे आधारित और हस्तांतरणीय होते हैं।
अगर उदाहरणों की बात करें तो द्वितीयक समूह के उदाहरण स्कूल, कॉलेज, राजनीतिक दल, मजदूर संगठन, राष्ट्र आदि द्वितीयक समूह के उदाहरण हैं। सभी द्वितीयक संपर्क समझौते की प्रकृति के होते हैं। इस प्रकार के संपर्क में सदस्य समझौते की शर्तों के अनुसार बंधे रहते हैं। सदस्यों के व्यवहार में औपचारिक नियम, विधियाँ एवं परंपराएँ पाई जाती है। इसके माध्यम से सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित किया जाता है। अगर हम द्वितीयक समूह की विशेषताओं की चर्चा करें तो मित्रों, इसकी प्रमुख प्रमुख विशेषताएँ निम्न हैं। यह समूह जानबूझकर कुछ विशिष्ट उद्देश्यों की पूर्ति के लिए संगठित किए जाते हैं। इन समूहों में सदस्यों का एक दूसरे को व्यक्तिगत रूप से जानना आवश्यक नहीं है। इन समूहों में शारीरिक निकटता का अभाव पाया जाता है। नेक्स्ट, इनका आकार प्राथमिक समूहों की तुलना में काफी विस्तृत होता है। प्राथमिक समूह का एग्जाम्पल क्या है? परिवार। परिवार में सदस्यों की संख्या 10, 15, 20 मैक्सिमम। लेकिन यहाँ कॉलेज, स्कूल इसके एग्जाम्पल है द्वितीयक समूह के, इनकी संख्या 500, 1000, 800 भी हो सकती है। ये समूह व्यक्ति के जीवन के किसी पहलू विशेष से संबंधित होते हैं, अतः ये व्यक्तित्व के किसी एक पक्ष को ही साधारणतः प्रभावित कर पाते हैं। इन समूहों में सदस्यों के उत्तरदायित्व सीमित होते हैं। कॉलेज में आपके उत्तरदायित्व सीमित हैं। कॉलेज आपसे सिर्फ यही मांग करता है कि आप अनुशासन में रहें, पढ़ें, किसी तरह की कोई नकारात्मक गतिविधि नहीं करें। लेकिन घर पे आपके उत्तरदायित्व असीमित हैं। घर पे आपसे हर स्थिति विशेष में आपसे हर प्रकार की मांग करता है परिवार, समाज, राष्ट्र आपसे। इनमें संबंध संविधा या समझौते की प्रकृति के होते हैं। संबंधों में औपचारिकता पाई जाती है। दो प्रकार के संबंध हैं मित्रों, एक औपचारिक संबंध, एक अनौपचारिक संबंध। अनौपचारिक संबंध का मतलब तो क्या हुआ? वे संबंध जो कि आत्मा से जुड़े हुए हैं, वे संबंध जो कि प्रगाढ़ हैं, वे संबंध जो कि व्यक्ति की भावनाओं से ओतप्रोत हैं, वो तो हैं अनौपचारिक। जैसे पिता, पुत्र, भाई, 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 बहन, ये तो संबंध आपके कैसे हैं?
अनौपचारिक है। और दूसरी ओर औपचारिक संबंध, जहाँ क्या है, सतही है, touch and go, use and throw. जैसे आप जिस बस में यात्रा करते हैं, जिस ट्रेन में आप यात्रा करते हैं, वहाँ का जो टीटी है, वहाँ का जो खलासी है, ड्राइवर है, उसके साथ आपके संबंध कैसे हैं? एक सीमित समय विशेष के हैं, संपूर्ण जीवन काल के नहीं हैं। जब तक हम उनके साथ यात्रा कर रहे हैं तब तक हमारे संबंध हैं, उसके बाद में वो अपने रास्ते, हम हमारे रास्ते। किसी का एक दूसरे के जीवन में दखल नहीं है। अगर दखल होगा धीरे धीरे फिर संबंध व्यापक होंगे, मित्रता डेवलप होगी, वो एक अलग पहलू हो गया। हम साधारण सतही चीज़ों पे बात कर रहे हैं अभी। यानी यहाँ संबंध कैसे हैं? कॉलेज, स्कूल, व्यापार मंडल में सतही संबंध है। सतही संबंध है तो किस तरह के संबंध हैं? औपचारिक संबंध है। अगला है, यहाँ संबंधों में घनिष्ठता का अभाव पाया जाता है। और लास्ट है, ये समूह सदस्यों की विशिष्ट आवश्यकताओं की पूर्ति को लेकर बनाए जाते हैं। अगर हम प्राथमिक समूह के अगर महत्वों की बात करें तो ये सामाजिक परिवर्तन और प्रगति में सहायक है। यह समूह सामाजिक परिवर्तन के माध्यम से सामाजिक प्रगति में योगदान देते हैं। इन समूहों के प्रभाव में व्यक्ति तार्किक दृष्टिकोण को अपनाता है, भाई भतीजावाद से कुछ सीमा तक मुक्त होता है और प्रथाओं, रूढ़ियों, अंधविश्वासों से छुटकारा प्राप्त करता है। इन समूहों में व्यक्ति विभिन्न प्रकार के व्यवहारों से परिचित होता है और उन्हें ग्रहण करने का प्रयास करता है। दूसरा है, व्यक्ति में जागरूकता पैदा करते हैं। ये समूह व्यक्ति और समाज में जागरूकता उत्पन्न करने में भी महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। तीसरा है, श्रम विभाजन और विशेषीकरण। यह समूह व्यक्ति को श्रम के महत्व से परिचित कराते हैं, उसे कर्मठ बनाते हैं, श्रम का पुरस्कार देके उसे अधिक प्रयत्न करने के लिए प्रेरित करते हैं। ये समूह व्यक्ति में जोखिम उठाने की क्षमता का विकास भी करते हैं, उसकी गतिशीलता में वृद्धि करते हैं। इन समूहों में, इन समूहों के माध्यम से व्यक्ति में उदारता एवं सहिष्णुता भी आ जाती है। और अंतिम है सामाजिक नियंत्रण में सहायक। आज के जटिल औद्योगिक समाजों में इन समूहों के माध्यम से ही सामाजिक नियंत्रण बनाए रखा जा सकता है। प्रथाएं, परंपराएं, रूढ़ियां और धर्म आज विविधतापूर्ण जटिल समाजों में प्रभावहीन, प्रभावशाली ढंग से सामाजिक नियंत्रण नहीं रख पा रही है। तो ऐसी स्थिति में पुलिस, अदालत, कानून तथा प्रशासनिक संगठन के माध्यम से ही व्यवस्था को बनाए रखा जा सकता है। ये मित्रों हमने द्वितीयक समूह को पढ़ा।
समझा, उसके बारे में हमने विस्तार से चर्चा की। अब कल हम प्राथमिक और द्वितीयक समूह में अंतर के विषय में विस्तार से चर्चा करेंगे। पुनः आपसे आग्रह है कि आप अपने मित्रों से, अपने क्लास के सब साथियों से कहें, चर्चा करें कि ज़्यादा से ज़्यादा वो वीडियो देखें, ज़्यादा से ज़्यादा जो मैं पीडीएफ आपको शेयर कर रहा हूँ उन्हें देखें, समझें, पढ़ें, नोट्स बनाएं। कोई समस्या है तो बताएं। और ये वीडियोस जितने भी मैं आपको सेंड कर रहा हूँ उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथियों तक पहुँचाएं। कोई आपकी समस्या है उसके विषय में पूछें आप, क्योंकि जब तक आप चर्चा नहीं करेंगे तब तक पता नहीं चल पाएगा। क्योंकि मैं तो आप लोगों से बहुत दूर बैठा हूँ, जयपुर बैठा हूँ, ठीक है। तो आप चर्चा करें, कोई भी आपकी समस्या है, कोई भी दिक्कत है तो आप इसके अंदर इनबॉक्स में आकर के या तो व्हाट्सएप पे पूछें या यहाँ आप अपनी समस्या पूछ लें, ठीक है। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद। आप सुरक्षित रहें, घर पे रहें, स्वस्थ रहें, बड़े बुजुर्गों का ध्यान रखें। धन्यवाद।